ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। मङ्गलं भगवान् विष्णु मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं पुण्डरीकाक्ष मङ्गलाय तनोहरि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृश्यं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानं गम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आप सभी सनातन धर्म प्रेमी बंधुओं को मेरा जय जय श्री कृष्ण, सादर राधे राधे। और आइए हम bhagwat mahapuran के स्वाध्याय में प्रवेश करते हैं। आप सभी लगातार मेरे चैनल के ऊपर ये स्वाध्याय पाठ को श्रवण कर रहे हैं और इसमें हम रोज़ एक अध्याय पढ़ते हैं और एक अध्याय पे हम आपको श्रवण कराते हैं। तो आप सभी चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और चैनल के साथ बने रहें। इसकी प्लेलिस्ट में जाके डेली भागवत कथा के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उस प्लेलिस्ट में आपको प्रारंभ से लेके अभी तक के सारे अध्याय लाइन से मिल जाएंगे। तो आप अगर इसके पहले के अध्याय सुनना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट पे जाके सुन सकते हैं और इसके आगे के अध्याय मेरे साथ श्रवण करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिलता रहे और समय-समय पर आने वाले मेरे चैनल पे जो भी नई वीडियो हैं वो आपको मिल सकें और आप धर्म लाभ ले सकें। जय जय श्री राधे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आइए आज हम आठवें अध्याय में राजा परीक्षित का शुकदेव जी से प्रश्न करने के अध्याय में आगे बढ़ रहे हैं। इसमें चौपाई आती है, ज्ञान अगाध राउ मन उदयु, विविध प्रश्न पूछत मुनि भयउ। राजा परीक्षित बोले, हे योगीराज, आप संपूर्ण वेदों के ज्ञाता और ब्रह्म स्वरूप हैं। मैं आपसे पूछता हूँ कि ब्रह्मा जी द्वारा उपदेश प्राप्त करके नारद जी ने किस प्रकार स्वरूप का विस्तार, भगवत स्वरूप का विस्तार किया। आप मुझे भी ऐसा ही उपदेश दीजिए जिससे मैं परम ब्रह्म परमात्मा श्री कृष्ण चंद्र में लीन होकर अपने शरीर को त्याग सकूं। हे मुनिदेव जी, जो भक्तजन नित्य उनके चरित्रों का श्रवण गायन करते हैं, भगवान श्री कृष्ण कान छिद्रों द्वारा उनके हृदय कमल पर विराजमान हो जाते हैं। हे ब्राह्मण, जीव का पंचभूतों से कोई संबंध ना होते हुए भी उसका शरीर पंचभूतों से बना हुआ है, इसका क्या कारण है, कृपया करके बताएं। आपने बताया है कि लोकों के रचयिता ब्रह्मा जी द्वारा भगवान की नाभि कमल से उत्पन्न हुए तथा विराट भगवान विराट भगवान भी अन्य प्राणियों की भांति अवयव युक्त होते हैं। जो इनकी कौन सी विशेषता है जिन भगवान से सृष्टि की उत्पत्ति, स्थिति तथा लय होती है, उनसे लोक तथा लोकपालों की रचना किस हेतु हुई है? साथ ही साथ आपने यह भी बताया कि वे स्वयं ही लोकपालों के रूप में प्रकट हुआ करते हैं। इन दोनों बातों का क्या अर्थ है? कल्प, महाकल्प, अवान्तर कल्प की कितनी संख्या है? जीवों की आयु का परिमाण क्या है? तीनों कालों को किस प्रकार पहचानते हैं? काल की सूक्ष्म और स्थूल गति क्या होती है? देव, पितर, मनुष्य योनियां किस प्रकार प्राप्त होती हैं? किन किन कर्मों से उनकी प्राप्ति होती है? जलथर, थलचर और नभचर, स्थावर, जंगम सभी प्राणियों की उत्पत्ति किस प्रकार होती है? ब्रह्मांड का परिमाण क्या होता है? वर्णाश्रम के भेद तथा धर्म का क्या युग स्वरूप है? युग कितने हैं? उनमें क्या परिमाण है? मनुष्य के करने योग्य क्या धर्म है? तत्व कितने हैं? इनके स्वरूप तथा लक्षण कितने हैं? आराधना तथा अध्यात्म योग के क्या स्वरूप हैं? योगी जन अंत में किस गति को प्राप्त होते हैं? उनका पंचतत्व वाला शरीर किस प्रकार नष्ट होता है? वेद, उपनिषद, शास्त्र, पुराणों का क्या स्वरूप है तथा उनका क्या तात्पर्य है? इस सृष्टि की उत्पत्ति, पालन तथा नाश किस प्रकार होता है? यज्ञ, यज्ञादि कर्मों के करने से क्या लाभ, अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष किस प्रकार प्राप्त होते हैं? जो प्राणी प्रलय काल में प्रकृति में लीन हो जाते हैं, फिर उनकी उत्पत्ति किस प्रकार होती है? आत्मा किन कर्मों से बंधन तथा मोक्ष को प्राप्त होती है? आत्मा का स्वरूप क्या है? भगवान अपनी माया से क्रीड़ा करते हुए किस प्रकार उदासीन रहते हैं? हे ब्रह्मज्ञानी श्री शुकदेव जी, मैं आपकी शरण में हूँ। मुझ दास को अंत समय में इस संसार की माया से मुक्त करने वाले केवल आप ही हैं। मुझे यथाविधि संपूर्ण भेदों को बताइए। सूत जी बोले, हे शौनक जी, जब राजर्षि परीक्षित ने उन अट्ठासी सहस्त्र ऋषि मंडली में इस प्रकार प्रार्थना की। तब योगीश्वर भगवान शुकदेव जी ने प्रसन्न होकर मोक्ष को देने वाला श्रीमद् भागवत महापुराण राजा परीक्षित को सुनाया। राजा परीक्षित ने उनसे जितने प्रश्न और शंकाएं की, उन सब का निवारण उन्होंने बड़े प्रेम से किया। इसी के साथ अष्टम अध्याय यहाँ समाप्त होता है। कल हम आपको नवे अध्याय में लेके चलेंगे। ब्रह्मा जी को भगवान का महातत्व, ब्रह्म तत्व मय चतुर्श्लोक भागवत का उपदेश किस प्रकार दिया, इसे हम कल श्रवण करेंगे। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।